तो हेलो गाईस आपको यह बता देता हूँ कि मेरे अंदर सदियों से अज्जु भाई बनने का जो कीड़ा पल रहा था ना उस कीड़े को बाहर निकलने का समय हो चुका है क्योंकि गाईस अगर वो कीड़ा अभी बाहर नहीं आता है ना तो समझ लो उस कीड़े का खेल उहीं खतम लेकिन गैस रुको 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 वो कीड़ा बाहर आ चुका है और गैस आज हम बनने वाले हैं अज्जु भाई और आज हम बंदों के साथ नो इंटरनेट प्रांक करने वाले हैं क्योंकि तो गाइस यहां पर आप देख सकते हो हम बंदों से बिना डरे अज्जु भाई की तरह खड़े हैं एंड गाइस हम उन बंदों का इंतजार कर रहे हैं कि आखिर वो कब आएंगे और हमें मारेंगे तो पहले उनका नाम देख लेते हैं कलोन अरे भाई यह नीचे पहाड़ी ह वह भाई हैं से बंदा आपने दोस्तों को हमें नहीं मारने के लिए बोल रहा है लेकिन इसके दोस्त लोग जबताओ कि हम जान बूज कि अपने आपको मॉथ के मुख में क्यों ढके ले नहीं लोब अगे आगर हम अच्जु बंदों से पंगा लेने दो को क्योंकि गईस देखो अगर हम अच्जु भाई बनते हैं और करते हैं सब्सक्राइब्ल हम्हों में और और अगर चौथे राउंड में जब हम इनको मारने जाए उसके बाद अगर यहीं हमें मार दें तो फिर हमारा रियक्शन तो बिल्कुल आइसा हो जाएगा तो गाइस उससे अच्छा यहीं होगा कि हम अज्जु भाई गल बन लेंगे नो इंटरनेट प्रांग परसो कर आखिर वो लोग गंगे और हम इधर से दर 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 ओ आगया आगया और दिजल बाए अपने आपको राई समझते हो क्या तो यहांपे भाई इसको रिवाइब कर लेते हैं और इनका और एक बंदा किदर और दूसरा चलो गइसां तुम प वाले से मजे करते हैं और गाई इस नहीं विए अब भाई मजाक मस्ती वाद में पहले इसको इमोर दिकाते में हमको मार रहा था देख रहा क्ति वा आज हम मुक्राम करें चलो वो बंदा भी नौख कि ओ भाई साब गाइस पहाड़ी बचा हुआ था जो की एलिमीनेट हो गया और यहाँ पहाड़ी ने हमको एक राउंड जितवा दिया है मतलब ऐसे भी हम जीत सकते थे बट उसने जितवा डाला तो उसके लिए थैंक्यू पहाड़ी तो गाइस यहाँ पे तीसरा राउंड हो होगा क्योंकि अभी उनके दोस्त लोग थोड़ा गुस्से में होंगे तो चलो देखते हैं क्या होता है तो कई समीधर आ चुके हैं और दूर दूर तक कोई बंदा जिखने रहा था बट टीम अप वाला बंदा दिखा और हमारे दोस्त ने उसको दो चार गोली मार दिया ब तो गैस मैं उनको ढूंडी रहा था कि पीछे से किसी ने मेरे दोस्त को मारा और मैं वहाँ ही पे जा रहा था कि अचानक से मेरे इस छोटे से खिड़की के अंदर एक बंदा दिखा जो की एम 10-14 लिये हुए था हापों में तो गैस मेरे साथ साथ उस बंदे को मेरे दोस्त ने भी देख लिया था और वो डायरेक्टली उस पे रस करने पहुँच गया और फिर अचानक देखो कि क्या होता है तो यहाँ पे गाईस उस छुपे रुस्तम ने मेरे दोस्त को मार दिया और फिर मैं उस बंदे को मारने ही वाला था बट अंदर चला गया फिर बाहर घास बनके निकला और मैंने उसको नौक कर दिया और गाईस फिर अचानक मेरी नजर यहाँ पे पड़ी और मैंने देखा य और हम तीन लेकिन कोई दिक्कत वाली बात है नहीं क्योंकि इसने तो टीम अप किया है पहले राउंड से ही और भाई ये क्या ही खतरनाक वाला इमोड दिखा रहा है गाइस देख रहे हो ओ भाई साबरे रे गन पकड़ रहे हो मारने का भी चार है क्या सर इस बंदे को ओ मारता है तो हम इसको मार देंगे लेकिन ये जाओ रहे खुद को अलीमिनेट कर लिया औरो हम जीट चुके है देखते हैं तीसरे राउंड में क्या होता है अरे नहीं नहीं गैस यहां पर तीसरा राउंड ने बलकि 4 राउंड चल रहा है क्योंकि 2 राउंड हमने जीता एक उन्होंने तीन तो ऐसे ही खतम हो गया तो यहां पर 14 राउंड चल रहा है तो देखते हैं 14 राउंड में क्या होता है तो पहले हम इदर अपना पोजिशन बना लेते हैं और गईस यहां पर डरने वाली बात है नहीं क्योंकि हमारे पास तीन-तीन गुलुवाल है और बंब तो पहले इनको मारते हैं टीम अफ वाले को छोड़ो वो तो किसी को कुछ कर ही नी रहा है तो ओ भाई ओ भाई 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 इधर बंदे पूरा भाई प्लाइनिंग बना के इधर बैठे वें क्या तीनों देख रहे हैं गास बन गए रुप जाओ उनका घास हम अभी फोड़ते एले भाई घास बनोगे घास बनोगे ओ भाई गुलूवल लगा लिया उसने तो गईस अब हम यहां पर बंब का इस्तमाल करते हैं और यह हमने पकड़ा हासों में बंब उसका है और एक बंदा बचा हुए उसने तो टीम अभे भाई मेरे दोस्त को उसने म पता नहीं आखिर ऐसा क्यों किया मेरे को लग रहे ना वो लोग हार रहे तो थोड़ा उनका मन बदला होगा तो चलो भाई इतनी बड़ी गद्दारी की है ना इसने की हम तो छोड़ेंगे नी पहले हम इसको भी गरेनेट से मारते हैं रुक जाओ ओ भाई भाई यह सामने अगिया गैस रुक जाओ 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 तरह अरे भाई गुलूवल लगाते हैं चलो हम पीछे निकल लेते हैं यहां पे थोड़ा मामला सिरियस लग रहा है तो देखते हैं गैस क्या हम पहाडी को मार पाएंगे यहां पर सबसे बड़ा सवाल यहीं है तो पहले हम इधर हील क कर लेते हैं अरे यह तो आ रहा है सामने वह भाई साहा पहारी का खेल खतम और बाबा तो यहां पर लास्ट राउंड बचा हुआ है मतलब लास्ट राउंड नहीं अगर वह लोग जीत जाते हैं गलती से भी तो फिर से हमें खेलना पड़ेगा उससे अच्छा भाई इसी राउंड में खेल खतम कर देते हैं पहाड़ी का भाई पहाड़ी ने में बहुत ही डेंजरस वाला धोखा दिया गाइस मुझे लगी रहा था कि पहाड़ी हम लोगों को धोखा देगा ही देगा बट भाई उसने ना दो बा कर देखे हो और फाए पहाड़ी बाबू को देखरें यहां पर छोटे से घर के अंदर चिपा हुआ है तो भाई आरायकी नहीं आ देख रहो भाई पहाड़ी बाबू और रुख गया इसको हेडशोट लगा था तो पहाड़ी को छोड़ो पहले हम उनके दोस्त को मारते हैं क्योंकि हमारा दोस्त को किसी देखो यहां पर बंदा है तो भाई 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 बच गया अंदर चला गया तो चलो इधर से निकल लेते हैं देखो किसाइड में कोई है और सायद से पहाड़ी बाभू को मेरे दोस्त ने नौक कर दिया तो यह देखो यह बंदे यहां पर आ रहे हैं इसको हेड़ोट मारता ह लगा कर दिया तो चलो पहले इधर लेता है और ले oyun opposition कर दिया अब यहाँ यह पे इस अकेले a बंदा बचा हुआ है तो यहां पर इस बंदे को इमोड दिखाए क्या चले मोड दिखाते हैं और लेजेंड ने खतम कर दिया तो चलो कोई बात निए अब उस अकेले बंदे को हम दवडा के मारेंगे बाइब किधर है वो बंदा नहीं नहीं आखिर वो किधर चिपा हुआ है मेरा मूँ से निकल गई मेरी जब भाई साहब पहले हिल कर देते हैं वहां पर बंदा चिपा हुआ है मैंने देखा नहीं बट अब देख लिया तो अभी हम उसको मारने के लिए जाते हैं हमारा दोस्त बोल रहा है कि टीम अप करे क्या बट बट गाइस अब मेरे को टीम होगा तो हम पीछे से जाते हैं और अभी हम उसको बताते हैं सब्सक्राइब किधर है बोलो मैं आता हूँ अरे भाई सब मेरे दोस्त ने उसका खेल खतम कर दिया तो आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा कॉमेंट करके जरूर बताना और हम तो चले थे अज्जु भाई अगली वीडियो में अगले गेम में अज्जु भाई बनेंगे और नो इंटरनेट फ्रांक बंदों के साथ करेंगे बट आज के लिए तना ही वीडियो को लाइक जरूर से जरूर कर देना ताकि मैं जल्द से जल्द निव वीडियो लास सकू और हां अगर आप चैनल पर न लोटिफिकेशन कॉल पर सेट कर लो